खुच्रात की वडोद्रा शहर में कॉर्पोरेशन पर हमेशा ही अस्पतालों के साथ मिली भगत के आरोप लगते आये हैं ये मिली भगत किस कदर सावित हो रही है ये आज हम आपको दिखा रहे हैं वडसर में विश्वामित्री नदी के किनारे कुछ कबाड़ वाले अपना कबाड़ इकठा करते हैं उत्रान के दिन यहां आग लग गई थी और उसके बाद ये समूचा मामला उजागर हुआ उजागर हुआ और उसके बाद भी जो कारवाही हो रही है उस पर एक बड़ा सवाल्या निशान है क्यूंकि जब यहां हम देख रहे हैं चारो और सिर्फ और सिर्फ बिखरा पड़ा हुआ दिखाई पड़ रहा है मेडिकल वेस्ट को डिस्पोस करने की एक खास प्रक्रिया होती है और सभी अस्पतालों को उसे फॉलो करना होता है लेकिन अस्पतालों द्वारा किस कदर यहां कॉर्पोरेशन के अधिकारियों या करमचारियों के साथ या कबाड़ियों के साथ मिली भगत कर बायो मेडिकल वेस्ट किस तरह खुले में डिस्पोस किया जा रहा है आईए दिखाते हैं आपको यहां कचरे की भरमार है और उस कचरे में जादा तर सिर्फ और सिर्फ बायो मेडिकल वेस्ट साफ साफ देखा जा सकता है कई injection ऐसे हैं जो इस्तमाल हुए हैं, कई दवाईयां ऐसी हैं जो इस्तमाल नहीं भी हुई हैं, जहां देखो चारों और सिर्फ और सिर्फ इस तरीके की बोटलें बिखरी पड़ी हुई देखने मिल रही है, यही नहीं injection के साथ साथ दवाईयां खुले में इसी तरह डिस्प करती गई है, ना सिर्फ दवाईयां यहां खुन से भरी हुई बोटले खुले में पड़ी हुई दिखरी रही है, यहां पर सिरींज जो लगाते हैं, यहां पर सलाइन जो लगाते हैं, सब कुछ बायो मेडिकल वेस्ट में जो आता है, हर एक चीज यहां देखने मिल रही है दवाईयों के बक्सों से लेकर हर चीज को खुले में डिस्पोस कर दिया गया है, और यह वडोदरा शहर के लोगों के स्वास्त के साथ सीधा सीधा खिलवाड है, यह देखिए, एकस्पाइरी दवाईयों का जथ्था, पूरे के पूरे बक्से यहां खुले में फैक दिये गए हैं इसकी expiry date है अपरेल 2023 और इसी तरह यहां दवाईयों का जथ्था इंजेक्शनों का जथ्था हर एक चीज यहां जो अस्पताल में इस्तमाल आती हैं सलाइन के लिए जो पाइप इस्तमाल किये जाते हैं वो सारी चीज़े यहां कबाड में देखने मिल रही है सुनायम चिकाकाचे आग लागीती तमारी दुकाना चैटvous Ulort दवा ना इंजेक्शन छे दवानी बोटलों छे बदेंद्दु चे अग्षार्य उरी पेट दी कर ज satisfशूjem कर सुद्धिसकून अगें के लि available trial एक अगे पाइड़ इस जुटकन रचें कर लोग मत ले दी गोता है एक लोग में तक यिक टल पुमे थे जोबीक भ Laurie कि वान Newro one ऒख है लो कही नंध? कहा भूत आट आ ज्ट बटला तो दवान ऐन इन जेक्शन हो रड़衔्धा भान भड़ हो उनी पडिशा Wit! क्या रड़ी जाaja ये रिवाल चार कğलो पाच केलो निदुनी था नो तो तम ए ने चोईनने तो रहता हैं? वेस्ट की ओमने खबस ना लेसे अटता स्वेड़िने अट्रापटत पाली कीदु अधिकारी आधिक वाडे की ओधरी तो एमिने कहीं आधिकारी ने अदिकरी कीदु हमारी अधिकारी बेट जीन अधिकारी पालिक वड़ आय कोार ऌतनी है की तु तु करिने भें, भध्यू किदू हम बहुतिू, बहुति अध्यू नहीं थे पहला है कि अध्यूफी आजे पहला है? तो अजे पहली भार की दू के पच्शास वा अरशनों तुम्हारा दंदू तुम्ने आज सुधी खबर नोति है ड़ा है? कि वह ठाने हैं में five गुषते बहुटती हैं er economy Я करें यह शाप करें disparو Tempera हाजस्पीटलों छेटेल शें ही लिए हाजश्पीटल में। है एन् Only अवन राworkers हो दूस्पीं से थाविए लीवे तक राड़्गीर्टों? दोलrock वेष्प्राण्ट्स फिच्छा उपतलों parts रिक्समला डिकोहारा पहता हो जह गिलाए हो इसके बाटल, या। मतर Пविझ हो 50 था यहारे , 50 किलो में हो कि अदू लाइसेन्स नाथ चला हो मतह है। एँ कोई थे जग्या हॉदूवाँ भाल बारी Almost 15ग दोगा के प्रीकाश दोगी। आने तमने यहां भाड़े परा आग लीचे? किटलू भाड़ू किटला वर्षो थी यहां चलाओं? मैंने पंदर वर्षे ही गया है, मैंने पहला बारस्वर भाड़ू से भाड़ू अगा अटारसो से वडोद्रा निकट वड़सर में वडोद्रा में ही ये इलाका आता है और यहां डंबिंग साइट जैसा बना रखाए कबाडियों का गोदाम है बहुत सारे कबाड़ी यहां वडोद्रा शेर का कच्रा एकत्रित करते हैं और उसी में बायो मेडीकल वेस्ट मिलने का परदा फाश हुआ है उसके बाद अचानक पालिका के अधिकारी और जपिसीबी के अधिकारी हरकत में आये हैं और आज ही यहां ये बोर्ड लगाया गया है कि सीधा सीधा यहां लिखा हुआ है कि इस तरह संग्रहित नहीं किया जा सकता लेकिन संग्रह सालों से हो रहा है लेकिन पालिका के अधिकारी या जीपी सीबी के अधिकारीों की इस पर कोई नजर है ना ही उनकी कोई लगाम है और खुले में जो डिस्पोस मेडिकल वेस्ट हुआ है वो वडोद्रा शहर की नागरिको की जान पर खत्रा पैदा कर रहा है बडोद्रा महानगर पालिका को जो कच्रा मिलता है उसमें जो बायो मेडिकल वेस्ट होता है वो इस तरह कॉर्पोरेशन की गाड़ियों के पीछे लटका कर यहां ले आया जाता है और यहां उसे छोड़ दिया जाता है और वो ही चीज फिर खत्रा समान साबित हो सकती है कॉर्पोरेशन का यह जो टैंकर है जो यह वाहन है यहां कच्रा फैक नहीं आया था लेकिन वियन आम का कैमरा देखते ही बिना कच्रा खाली की यह टैंकर यहां से नदारत हो गया है वडोद्रा शहर से गुजरती विश्वा मित्री नदी के बिलकुल किनारे सटा हुआ के भंडार फरे हुए हैं जो शायद सालों से इसी तरह यहां स्टोर किये जाते होंगे और जब आग लगी तब यह समुचा मामला उचा कर हुआ है इस मामले हमने जीपीसीबी के अधिकारी जीतिंद्र महिडा से भी बात कर जाने की कोशिश की कि आखिरकार इस घटना के बाद जीपीसीबी ने क्या कदम उठाए है कुझरात की वडोदरा शहर में कॉर्पोरेशन की रहम नजर के तले चलने वाली हॉस्पिटल्स बायो मेडिकल वेस्ट का सही डिस्पोजल नहीं करती है जो चौदा दार इक को फायर की जो इस घटना सामने आई है पर फायर की जो इंसिदेंट हुआ था उसके बेस पे पंद्रा तारिक को और सोला तारिक को दो दीन हमारी इंक्वाइरी हुई थी इस साइट पे वहाँ पे देखने को मिला है के ज्यादा तर वहाँ पे सैलाइंड बॉटल की वाटर और कर दो रिजेक्टेड जो मेडिसीन रहती है और उसकी खाली बोटले मिली थी को प्यूर ऐसे कंटामिनेटेड वेस्ट देखने को नहीं मिला था हमारी इंक्वाइरी चालू है वहाँ पे कोई बंगार वाला था वहाँ पे छोटे चोटे बंगार वाले से यह प्लास्टिक का और काच की बोटल लेके उसको सेग्रिगेट करके वो इलीगल बेचने का काम करता था तो हमको हमारी अभी भी तपास चालू है कि अगर कौन सी हॉस्पिडल से आया है वो हम इंक्वाइर कर रहे हैं अभी आप कह रहे हैं कि छोटे कबाड़ वाले से वो कबाड़ खरीदता था तो उसकी भी जांच कहीं ना कहीं हो रही है तो क्या पालिका कर रही है या पुलीस दुवारा इसकी जांच करवाई जाएगी किस तरह बड़ी हॉस्पिटल्स कोई ना किसी ने कोई हॉस्पिटल ने का होगा तो उसकी उस तक कैसे हम पहुंच सकेंगे हमारी जो प्राइबरी इन्विस्टिकेसन हुई है इसमें ऐसा जानने को मिला है कि छोटे-छोटे कबड़ वाले सिटी की ऑस्पिटल से ये प्लास्टिक और ये काज की बोटले कलेक करके ये बड़े कबड़ वाले को देते थे तो हम वही उससे हम जानने की कोशिस कर रहे है कि वो कहां से ला रहे थे ऑस्पिटल अगर किसी भी ऑस्पिटल का हमको मिलेगा तो उसके उपर कड़ी सिकड़ी कार्योई की जाएगी जिपसीबी और वडोरा महानगरपाली का द्वारा जांच की जा रही है और आशा करते हैं कि बायो मेडिकल विस्ट आखिरकार कौन खुले में डिस्पोस करता है उसकी तहत तक पहुचना जरूरी है क्योंकि ये पूरे वडोद्रा शहर के लिए कहीं न नाफे के लिए बायो मेडिकल वेस्ट काुस्त की जा रहा है इसमें वडो द्रा महानगरेपाली का के अधिकारी या करबीकारी की मिली भगत को कहीं भी नकारा नहीं जा सकता, on a video. यहां स्टोर हो रहा है और उसकी कानों कान किसी को भनक ना हो ये मानना थोड़ा सा सोच से भी परे है जब अब ये पूरा मामला बडुदरा शहर के सामने आया है तब बडुदरा कॉर्पोरेशन के अधिकारी और GPCB इस पर क्या कारवाही करता है उस पर हमारी नजर जरूर बनी रहेगी सहियोगी फरत राशपूत के साथ मयूरी का वियनाम चीवी के लिए